नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं महाभाग्य और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. तेज के तमाम दर्शकों को भगवान शिव के अत्यंत पवित्र महीने सावन की हार्दिक शुभकामनाएं। आज से सावन का पावन महीना शुरू हो रहा है और ये महीना अपने आप में इतना महत्वपूर्ण है, अपने आप में इतना इंपॉर्टेंट है कि देवाधिदेव महादेव की कृपा से आप अपने जीवन को बेहतर करने के तमाम उपाय, तमाम प्रयोग इस महीने में कर सकते हैं। आज बात करेंगे महाभाग्य में भगवान शिव की कृपा पाने के रास्ते क्या हैं और सावन में आपको क्या करना चाहिए, क्या खास है महाभाग्य में, चलिए बताते हैं आपको। आज हम आपको बताएंगे कि आखिर सावन का महीना इतना खास क्यों है, इतना पवित्र क्यों है, सावन के महीने में क्या सावधानियां बरतें। सावन की बात करेंगे ताकि आज रात से आप शिवार्चन में लीन हो सकें, भगवान शिव की पूजा कर सकें, क्योंकि याद रखिए हर रात्रि को शिव की पूजा करने का जो लाभ है, जो उनकी कृपा है, वो दिन की पूजा में नहीं मिल सकता। तो आज रात से आपको भगवान शिव की पूजा कैसे करनी है इस पर बात करेंगे, लेकिन एक नजर डालते हैं आज के मंत्र पर। आज का मंत्र भगवान शिव का पंचाक्षर मंत्र है। मंत्र है नमः शिवाय। नमः शिवाय सृष्टि का सबसे ताकतवर मंत्र, जिसके पांच अक्षर पांच तत्वों को नियंत्रित करते हैं, वो मंत्र है नमः शिवाय का मंत्र। अगर आपको अपनी किसी मनोकामना के लिए शिव मंत्र पढ़ना है तो आप पढ़ेंगे नमः शिवाय, और अगर किसी दूसरे की मनोकामना के लिए मंत्र पढ़ना चाहते हैं, किसी दूसरे के लिए शिव कृपा पाना चाहते हैं, तो ऐसी दशा में आप पढ़ेंगे ओम नमः शिवाय। ये अंतर समझ लीजिए। तो अपने लिए अगर कोई चाहते हैं वरदान पाना, अपने लिए कोई मनोकामना पूरी करना चाहते हैं, तो सावन में अधिक से अधिक नमः शिवाय का जप करें, आपके लिए लाभकारी होगा। सबसे पहले जानते हैं कि सावन के महीने की महिमा क्या है, सावन इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। देखिए, सावन का जो महीना है वो हिंदुओं के पवित्र चातुर्मास में से एक महीना माना जाता है। देवशयनी एकादशी से चातुर्मास की शुरुआत हो जाती है। सावन, भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक के ये चार महीने सर्वाधिक पवित्र माने जाते हैं और इसमें से जो पहला महीना है वो सावन का महीना है।
इस महीने का संबंध पूर्ण रूप से भगवान शिव जी से माना जाता है। भगवान शिव इस महीने के नियंत्रक माने जाते हैं। ऐसा माना जाता है, पुराण कहते हैं, पौराणिक कथाएं कहती हैं कि इस महीने में समुद्र मंथन हुआ था और भगवान शिव ने हलाहल विष का पान किया था। समुद्र मंथन के बाद कालकूट नाम का विष निकला, सृष्टि में त्राही त्राही मच गई, तो भगवान शिव ने उस विष को पिया और उसको अपने कंठ में रोक लिया। ऐसा मानते हैं कि हलाहल विष की गर्मी से शिव परेशान हुए और भक्त, उनके भक्त हैं, शिव के भक्त हैं, तो विष की गर्मी को, विष की उग्रता को शांत करने के लिए भक्तों ने उन्हें जल अर्पित किया। और तब से ये परंपरा चली आ रही है कि सावन के महीने में भगवान शिव को जल अर्पित करने से विष की उग्रता समाप्त होती है और जल अर्पित करने से एक तरह से जो भक्त है वो अपनी स्थिति बताता है भगवान शिव को, अपने लिए भगवान शिव से दया की याचना करता है और भगवान शिव का आभार व्यक्त करता है कि प्रभु, अगर आपने कालकूट नहीं पिया होता तो सृष्टि का नाश हो गया होता। पूरे वर्ष भर पूजा करके जो फल पाया जा सकता है भगवान शिव का, वो फल केवल सावन में पूजा करके भी पाया जा सकता है। अगर आप पूरे वर्ष भर शिव की पूजा नहीं कर पाते कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप सावन में भगवान शिव की पूजा करें तो सावन में ही इस पूजा का पूरा फल आपको मिल सकता है। तपस्या, साधना और वरदान की प्राप्ति के लिए ये महीना विशेष शुभ माना जाता है, विशेष मंगलकारी माना जाता है। सावन के महीने में मन के चंचलता की संभावना बहुत ज्यादा होती है। कहते हैं ना कि सावन का महीना आते ही प्रेम की बयार बहने लगती है, मन चंचल होने लगता है और मन को नियंत्रित करने के लिए शिव से ज्यादा समर्थ देवता कोई है ही नहीं। क्योंकि आपको याद होगी ये बात कि जब रामचरितमानस में आपने पढ़ा होगा कि जब कामदेव ने भगवान शिव पर अपने बाणों का प्रयोग किया तो शिव काम के वशीभूत भी नहीं हुए, उन्होंने कामदेव को भस्म कर दिया। तो शिव के भक्तों के ऊपर कोई काम, कोई प्रेम, कोई चंचलता, इस तरह की चीजें जिससे मन चंचल हो वो प्रभावशाली नहीं होता है। और जिनका मन चंचल होता है सावन में, जिनका मन बहुत ज्यादा चंचलता की तरफ चलता है, उनके लिए सावन में भगवान शिव की पूजा करना बहुत महत्वपूर्ण है। पूरा एक महीने का मौका है आपके पास। हर दिन शिव का दिन है, हर क्षण शिव का क्षण है और अगर इसमें आप शिव जी की पूजा करें तो बहुत ही मंगलमय होगा।
और इस बार सावन आज से शुरू हो रहा है, यानी शनिवार से शुरू हो रहा है। और सावन के शनिवार को संपत शनिवार कहते हैं, सावन के शनिवार को कहते हैं संपत्ति देने वाला शनिवार। इसीलिए ये सावन और भी ज्यादा शुभ फलदायी है। इस बार सावन की पूजा से शुभता तो मिलेगी ही, लेकिन चूंकि शनिवार को शुरू हो रहा है इसीलिए इस बार के सावन में संपत्ति भी मिलेगी और धन की प्राप्ति भी हो पाएगी। अब ये जानते हैं कि सावन के महीने में किस तरह के विशेष लाभ हो सकते हैं। अगर आप सावन में देवाधिदेव महादेव भगवान शिव की पूजा करें तो सावन में किस तरीके के विशेष लाभ हो सकते हैं आपको। देखिए, जिनका विवाह नहीं हो पा रहा है, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, भगवान शिव की पूजा करके विशेष प्रयोग करके विवाह का वरदान निश्चित रूप से पा सकते हैं। जिनकी कुंडली में आयु भाव कमजोर है, जिनकी कुंडली में आयु कमजोर है, स्वास्थ्य कमजोर है, ऐसे लोगों को भी आयु रक्षा का वरदान मिल सकता है। ऐसे लोगों की आयु भी लंबी हो सकती है। सावन के महीने में शनि की पूजा सबसे ज्यादा फलदायी होती है। आप साल भर शनि की पूजा ना करें और केवल सावन में शनि की पूजा करें तो ऐसा माना जाता है कि शनि संबंधी हर पीड़ा को आप दूर कर सकते हैं। यही नहीं, अगर आपकी कुंडली में कोई दोष है, कोई बाधा है, कोई समस्या है जो शांत नहीं हो रहा, जो समाप्त नहीं हो रहा, ग्रहण योग है, गुरु चांडाल योग है, राहु का दोष है, तमाम ऐसी बाधा है जो आप शांत नहीं कर पा रहे हैं, तो सावन के महीने में देवाधिदेव महादेव की पूजा से, भगवान शिव की पूजा से आप अपनी कुंडली के हर दोष को शांत कर सकते हैं। पूरे वर्ष में, पूरे साल भर में आप देखें तो सांप की जो पूजा है, सर्प की जो पूजा है, वो केवल सावन के महीने में होती है और सर्प की पूजा पूरे वर्ष में कभी नहीं होती। श्रावण शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को नाग पंचमी का पर्व मनाते हैं और नाग पंचमी में सर्पों की पूजा की जाती है। ऐसा पूरे साल में कभी नहीं होता, इसलिए यह महीना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो सावन का महीना आशुतोष भगवान शिव का महीना है और सावन के महीने में आपको ढेर सारे वरदान तो मिलेंगे ही, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, आपको भगवान शिव की कृपा मिलेगी। और कहते हैं ना, नारद मुनि ने हिमालय से कहा था, क्या कहा था? जो तप करे कुमारी तुम्हारी, भावी मेट सके त्रिपुरारी। ये बात सिर्फ शिव के लिए कही गई है कि वो विधाता का विधान बदल सकते हैं, और ये बात किसी भी देवी देवता के लिए नहीं कही गई है कि वो विधाता का विधान बदल सकते हैं।
इसलिए इस बात को याद रखिए कि आप जीवन में कितने भी कष्ट में हो, आपको रास्ता नहीं दिख रहा हो, आपको ज्योतिषी कह रहे हों, लोग कह रहे हों कि तुम्हारा जीवन अंधकारमय है, तो भी ऐसी दशा में अगर आप शिव की पूजा करें तो आपकी मुश्किलें हल होंगी, आपके रास्ते जरूर खुल जाएंगे। अब जानते हैं कि सावन के महीने की विशेष सावधानियां क्या हैं। हर महीने की सावधानियां होती हैं, आयुर्वेद के हिसाब से, खान-पान के हिसाब से, पूजा उपासना के हिसाब से। तो सावन के महीने की विशेष सावधानियां क्या हैं ये भी जानते हैं। सावन का महीना वर्षा ऋतु का महीना है। अमूमन सावन और भाद्रपद का जो शुरुआती समय है वो वर्षा ऋतु का महीना है, चंद्रमा का महीना है, तो बरसात बहुत होती है। इसलिए इस महीने में जल की बचत करें, वाटर हार्वेस्टिंग करें, पानी का संचयन करें, पानी को बर्बाद न करें, जल की बर्बादी बिल्कुल न करें। सावन के महीने में शाक यानी साग जिसको कहते हैं और पत्ते वाली सब्जियों का सेवन न करें। लीफी वेजिटेबल्स का प्रयोग सावन के महीने में न करें तो आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा होगा। सावन का महीना, इस समय सूर्य कमजोर होता है तो पाचन तंत्र के कमजोर होने की संभावना भी बनती है। बासी खाना, भारी खाना और मांस मदिरा आदि का सेवन सावन के महीने में नहीं करना चाहिए। हल्का भोजन करें, संभव हो तो फल खाएं, लेकिन कोशिश करें कि भारी खाना, बासी खाना और मांस मदिरा तो बिल्कुल भी सावन के महीने में प्रयोग ना करें। इस महीने में जब भी धूप निकलती है बड़ी चुभन वाली होती है, बड़ी तीखी धूप होती है और उससे अमूमन लोगों को इन्फेक्शन होने की संभावना होती है। इस महीने में तेज धूप में घूमने से बचना चाहिए, वरना आंखों में कंजक्टिवाइटिस हो सकती है और अन्य कम्युनिकेशन वाली बीमारियां जैसे फ्लू है और मच्छरों के काटने से होने वाली बीमारियां हैं या जैसे इन्फ्लुएंजा है, ऐसी तमाम बीमारियां जो कम्युनिकेशन से फैलती हैं, कंजक्टिवाइटिस हो या कम्युनिकेबल डिजीज हो, वो इस महीने में फैल सकती हैं। इसलिए सावन के महीने में खान पान का, घूमने फिरने का आपको बहुत ध्यान देना चाहिए, क्योंकि सावन के महीने में अमूमन जो पाचन तंत्र है वो कमजोर होता है, सूर्य के दर्शन नहीं होते, सूर्य बहुत थोड़ा बहुत ही निकल पाता है, इस वजह से डाइजेशन के कमजोर होने की संभावना होती है। अगर आप सावन में गरिष्ठ भोजन करेंगे तो आपके बीमार पड़ने की संभावना बनेगी। पत्तों के माध्यम से सावन में कीड़े आ सकते हैं, क्योंकि इस समय कीड़े बहुत होते हैं चारों तरफ और वो कीड़े आपके शरीर में पहुंच सकते हैं भोजन के माध्यम से। इसलिए सावन में पत्ते वाली भोजन, पत्ते वाली चीजों का प्रयोग करने से बचना चाहिए और जो भी भोजन करें उसे अच्छी तरह पका करके करें, नहीं तो बीमार होने की संभावना बन सकती है। अब आज से सावन शुरू हो गया तो हमारे तमाम दर्शक ये जानना चाहते होंगे कि सामान्य रूप से सावन में पूजा कैसे करनी चाहिए, कैसे की जाए। सावन में इस बार चार सोमवार पड़ने की संभावना बन रही है और कम से कम सावन के हर सोमवार को उपवास अगर आप रखें, व्रत अगर आप रखें तो बहुत अच्छा होगा। प्रातःकाल एक लोटा जल घर से भर करके ले जाएं, नंगे पैर शिव मंदिर तक जाएं। अब ये नहीं कि मंदिर का जल ले जाके मंदिर में ही चढ़ा रहे हैं, ये सब मत कीजिए। अपने घर से जल भरकर साथ में बेलपत्र लेकर आपको जाना है भगवान शिव के मंदिर में और शिव जी को चढ़ाना है। देखिए, भगवान शिव को अमूमन विष चढ़ाया जाता है और सावन में दूध का प्रयोग करना विष के समान होता है, कम इस्तेमाल करना चाहिए। इसीलिए शिवलिंग पर दूध चढ़ाकर यह बात बताई जाती है कि भाई देखो, सावन में दूध का प्रयोग ना करो या कम करो। इसका मतलब ये नहीं है कि आप दूध बर्बाद करेंगे। एक चम्मच, आधा चम्मच प्रतीकात्मक रूप से, सिंबॉलिक रूप से आप दूध शिवलिंग पर एक चम्मच, आधा चम्मच चढ़ाएं और बाकी दूध किसी निर्धन व्यक्ति को दान कर दें, वो ज्यादा बेहतर होगा। तांबे में दूध डालने से दूध जहर हो जाता है और ये दूध भगवान शिव को नहीं चढ़ाया जा सकता, इसलिए तांबे के बर्तन से शिव जी को दूध चढ़ाने की चेष्टा ना करें। सावन के महीने में रोज सुबह और रोज रात में, फिर बता दूं, रात की पूजा ज्यादा मूल्यवान होती है। खासतौर से रात में 11 बजे से 1 बजे का जो समय है वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है शिव पूजन के लिए या किसी भी तरह की पूजा के लिए। तो सुबह और शाम दोनों समय शिव पंचाक्षर स्तोत्र, नागेंद्र हाराय त्रिलोचनाय, ये है ना, नमः शिवाय का एक्सप्लेनेशन है, तो शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ करें या नमः शिवाय यानी शिव मंत्र का जप करें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। इसके बाद ही सुबह शिव जी को जल चढ़ाने के बाद, उनका मंत्र जपने के बाद, तब जाकर आप जलपान या फलाहार करें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अगर आप रुद्राक्ष धारण करना चाहते हैं तो आप लाल धागे में या रुद्राक्ष की पूरी माला सावन में अपने गले में पहन सकते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। सावन में किसी भी दिन शिवलिंग से स्पर्श करा के, शिवलिंग से टच करा करके आप गले में रुद्राक्ष की माला पहन सकते हैं और ये आपके लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त होगा, सबसे ज्यादा उत्तम होगा। सावन में किन मंत्रों का जप करना फायदेमंद होगा और मंत्रों का जप कैसे किया जाएगा यह भी आपको बताते हैं। स्क्रीन पर देखिए पहला मंत्र, सावन में जपा जाने वाला पहला मंत्र है नमः शिवाय। अचूक मंत्र है, इस मंत्र का कोई जवाब नहीं है। तो सावन के महीने में नमः शिवाय का जप करना भी आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा, बहुत लाभकारी होगा। 108 बार सुबह, 108 बार शाम को रुद्राक्ष की माला से इस मंत्र का जप करने से आपको लाभ होगा।
दूसरा मंत्र है ओम नमो भगवते रुद्राय। ओम नमो भगवते रुद्राय। कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए, ताकत बढ़ाने के लिए, शक्ति बढ़ाने के लिए, इमोशंस को कंट्रोल करने के लिए यह मंत्र बड़ा कारगर है। सावन में इसका जप भी कर सकते हैं। तीसरा मंत्र है ओम चंद्रशेखराय नमः। आयु की रक्षा के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए और ग्रहों की बाधा से निजात पाने के लिए आप ओम चंद्रशेखराय नमः इस मंत्र का जप भी कर सकते हैं। शीघ्र विवाह के लिए या वैवाहिक जीवन की बाधाओं को दूर करने के लिए आप मंत्र जप सकते हैं ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः। ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः। इस मंत्र का जप अगर सावन में किया जाए सुबह शाम दोनों समय, तो अगर आपका विवाह नहीं हो पा रहा है तो आपका विवाह जल्दी होगा, और अगर आपका विवाह हो चुका है, वैवाहिक जीवन में कोई दिक्कत आ रही है, कोई अड़चन आ रही है, तो इस मंत्र को जपने से वो अड़चन, वो दिक्कत दूर हो जाएगी। तो भगवान शिव के बहुत सारे मंत्र हैं और जो भी मंत्र आप जपना चाहें रुद्राक्ष की माला से जप सकते हैं। सुबह 108 बार और शाम को या रात में 108 बार। सावन के पूरे महीने में अगर आप शिव मंत्र का जप करते हैं, कोई खास मनोकामना आपको पूरी करनी है तो वो मनोकामना परम पिता की कृपा से जरूर पूरी होगी।